जी सशीकल जी सारे नूँ एक वर फिर तो स्वागत कर देयां तो हड़े अपने यूट्यूब चैनल स्टडी बजरते सो जिमेगी तो हनूँ पता ही है कि EDT उनाठ चुरानवे नू त्यांच राख दे हुई स्टडी बजरते ऑफिशल यूट्यूब चैनल दे उपर जड़े डेमो लेक्चर्स अपलोड होने शुरू हो चुके है जल्द ही एब डिसकेशन भी कीती जाओगी असी किस तरिके नाठ अपना जड़ा कोर्स लॉंच करन जा रहे हैं हर एक सब्जेक्ट दे असी दो दो तिन तिन लेक्चर्स जड़े अपलोड कार रहे हैं इस तो पहला Inglis SST टे इनन दे जड़े लेक्चर्स अफलोड हो चुके हैं जिन्हाने हाले तक जड़े demo lectures नहीं देखे उन्हादा लिंक description दे विच दता हुया है वो तुसी जाके videos देख सकते हूँ So, आज अपना mathematics दा lecture रहें वड़ा है उमीद करना कि lecture तो हडे ली बहुत ही helpful रहेगा तो क्यों कि बड़ा ही ड्रोना जा concept मना है जमेटरी आज आपा उस से जमेटरी नों एक interesting वेच पड़न दी कूशिश करांगे So, जमेटरी इरिडी कैडर उनार 94 दी त्यारी कर रहे हूँ तो हडे topic दा नाम होएगा An Introduction to Euclid's Geometry आज आपा Euclid दी जमेटरी उस बार ही discussion करन जा रहे है So, क्यों उना नू Father of Geometry क्या जन्द है पहला ता आपा उस concept तो ही जानू होए जन्द है देखो तो आटा जडा topic दा नाम होएगा An Introduction to Euclid's Geometry एना नू Father of Geometry क्या जन्द है जमेटरी एना नू जडा है जमाईती दे पितामा मन्ने यान्द है जमाईती दे पितामा मन्ने यान्द है ठीक है जी? क्यों मन्ने यान्द है? क्योंकि एना नी जडा है एना नी एक बुक लिखी सी उस बुक दा नाम सी Elements Elements एस नाम तो एक एना दी बुक आई सी Elements असल दे विच एक 13 chapters दी बुक सी 13 chapters दी एक बुक सी ओस बुक दे विच बड़ा ही detailed वी दे विच Geometry उजड़ा व्याखित किता गया सीगा ऐसे करके एना नो फादर आफ Geometry किया जन्द है यह गल नहीं है कि एस तो पहला भी किसे नो जमेटरी दी नौलेज है नहीं सी यह कदे भी नहीं है समझन दी कोशिश करो एस तो पहला हडपा सब्यता तुसी अपना जुरूर सुने होगा अपना जिन कह सकते Indus Valley Civilization Indus Valley Civilization Indus Valley Civilization तुसी हडपा सब्यता देता औरते जान दे होंगे इसनूं हडपा सब्यता देखों ओ सब्यता बारे जेकर तुसी कदे पढ़या होगा तो हनूं पता लगूगा उस समय दे लोग है जड़े जमेटरी तो बहुत ही पली पांती वाकिव सी गे आज तो करीब चार तो पंच हजार साल पहला होई एस सब्यता तो हनूं जानूं करूंदी है कि लोग ओ समय जड़ा है जमेटरी तो पली पांती वाकिव सी प्रन्तू ओ नॉलेज रिटरन फार्म दे विच अपने बच्चा तक अपनी पीडी तक ओ पंचानी पाई ब्रिक्स इटां जड़ियां इटां यूज कितियां गई है ओना दा साइज चार गुणा दो गुणा एक आतवाडे जड़ी बुक है गी है उस बुक दे विच भी दता हुगा टैंथ क्लास दी देखो प्रॉपर साइज रखना उनों यूज करना इन नालेज दास्दा है गा तुसी केसे भी अजिप्ट दी सिविलाइजेशन देख सकते हूं मिशर दी आपका कह सकते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन मतलब उननों नालेज दासी प्रन्तु रिटन फार्म देविच साठे कोल किमें और लग गया देखो यूकलीड ने था सिर्फ और सिर्फ जड़ा जो कंटेंट पहला जो स्टड़ी पहला हो चुकी सी ओधी गैदरिंग केती सी उसनों कठा के तसी दी क्लेक्शन कीती सी ऐस तो पहला पाइथगोर्स होए सी पाइथगोर्स तो भी पहला थेल्स तुसी नाम याद रखोंगे थेल्स ग्रीक मैथेमेटीशन होए ग्रीक मैथेमेटीशन अग्रीक मैथेमेटीशन ओर्थों देचेडे एहे गिनित शास्त्री होए है तु उसी फिलोस्पर भी सुने हो क्योंकि इस सारे सुब्जेक्ट फिलोस्पी दा पाट हुने सी पहला इनाने पहली वार को रिटन फॉर्म चक्वतेशन दती सी कैन्दे आ सर्कल आ सर्कल इस बाइसेक्टेट पाई इट्स डायार्मेटर आ लाइन त्या आनार सुनों भी समझो इ एक चकर अपने व्यास द्वारा बराबर दो हिस्यां विच वंडिया जान्दा है वंडिया जान्दा है देखो अलाइन तौनों दास दी है थेल्ज में पहली रिटन स्टेटमेंट दती सी आहां ऐसे तो बाद एना दे कई स्टूडेंट होए है जवे पाइथा गोर्स दा नाम तुसी जरूर सुनिया होगा थीक है एस तरह दे कई स्टूडेंट से एना दे उना ने बहुत सरी स्टड़ी किती तुसी पाइथा गोर्स दा जड़ा एक राइट एंगल ट्रेंगल देपर तुसी जुरूर सुने होगा जड़ा हाइपो टैनिस दा स्केर होंदा है वो हमेशा प्रपेंडिकुलर स्केर प्लस बेस स्केर होंदा है आथ तुसी पढ़ दे आये होंगे मैं होई ची दस्तंदी कोशी कार देया आप भी ए सारी मेनत नो युकलिड ने एक बुक दे विच युकलिड दा जड़ा आप दा समा सी तेनसो पच्ची बीसी तो लेके दोसो पैट बीसी तक सी गा ठीक है किसे दा कुशने भी हो सकता है किसारे टाइम पुठा क्यों चल रहे है तुसी बिफॉर क्राइश्ट दा समा चेक करके देख सकते हो उल्टा चालदा होंदा सी गा तो इस करके इनू ते आंच रखोंगे एलिमेंट्स आसारी जड़ी मेनत किती हो इसी जमेट्री दे लई ओनु जड़ा इकठा करन दा कम किता सीगा वो युकलिड ने किता सीगा कि इंडियन परसन ने भी किसे ने हेल्प किती हो इस ता तुसी याद रखोंगे जड़ी समदोब जी होंदी है ओदा एरिया पता करन दा जड़ा फॉर्मला दता सी ओ आरिया बटने दता सी एना तो इलावा जड़ा अपने नोट कर सकते हो जड़ी अप्रॉक्सिमेट वैल्यू पाई होंदी है अप्रॉक्स वैल्यू आफ पाई पाई दी जड़ी अप्रॉक्स वैल्यू वी जड़ी है अरिया बटने दती सी एस तो इलावा होर जड़ा नोट कर सकते हो वॉल्यूम आफ पिरामिड वॉल्यूम आफ पिरामिड ए वी जड़ा है सेज़ेस्ट किता गया सी आर्या बढ़ दोरा एस तरह दे कई भासकर वर गे होर भी मैथेमेटिशन होया है इंडियन जिनना ने जड़ा है जमेटरी देली कम किता होया है सो पहली लाइन दे ते आंच रखोंगे युकलेट दे फादर अफ जमेटरी उनने एलिमेंट्स ना दी भूक लिखी सी गी तेरा चैप्टर जो दे विच हैगे हर चैप्टर अपने आपचे बाग माल पुस्तक हैगी है इंडस वैली सिविलाइजेशन मैं थोड़ अगे हिस्ट्री तो जानूं करवान दी कोशी कीती सी हुन आपा ए तसी जड़िया थैटिकल वर्क सीगा जड़ा तोनूं याद रखना पहुगा यह ओ गल्ले जड़िया तोनूं आपड़े माइंच रखनेया पैन किया हुन आपा जमेटरी नूं समझन दी कोशिश कर देया सब तो पहला आपा पॉइंट तो शुरू होने है मैं कोशिश करूँगा कि जो भी स्टेट्मेंट दे रहे हैं तो अड़े समने ओहो यूकलीट दे अकॉर्डिंग होवे मैं सब तो पहला पॉइंट अमरे थोड़ा जा जानू करवादना पॉइंट बिंदू ठीक है आलो जी आ बिंदू है दो अड़े समने मैं एनू A, B, C, D, P, K कुछ भी मैं इसमनों डिनोट कर सकदा किसे भी कैपिटल लेटर देना रहा अपन एदी जे डेफिनिशन देखना चाहिए तो उनने किया है अपॉइंट इस आ इग्जेक्ट लोकेशन एक बिंदू मतलब एक इग्जेक्ट लोकेशन हों दी है उस तो जड़ा जानू हो सकते हैं एदी सब तो वड़ीगाल किया है अच्छा पंजाब या ले नोट करलोंगे कि ज़स्दा कोई पसार नहीं होंदा कर लेने यहां 3D 3D इदिच की कुछ आयंद है पहला आप उना तो जानूं हो जानने हैं भी 1D 2D 3D की है 1D न मतलब हुंद है one dimensional one dimensional मतलब एक पसारी एक पसारी सूचना अच्छा जीदे विच एक पसारी सूचना हुंदी है उन्हों की कहन दिया है पहली एदेच लाइन आयंदी है मतलब रेखा ठीक है रेखा आ देखो तुसी मैं ऐस तरी के नल बना की विदास्तन थानूं आ एए अब एए एस तरी के नल लाइन आयंदी है दूसरी चीज रे देखो सिर्फ तो देखो एक इनफरमेशन है वन डैमेंशनल इनफरमेशन वन डैमेंशनल इनफरमेशन एदेच हुंदी है रे जीनों आपका किरन कह सकते हैं भी एदा स्टार्टिंग पॉइट होएगा बट एंडिंग पॉइट नहीं होएगा आलो जी ए और बी उस तो इलाबा लाइन सेग्मेंट लाइन सेग्मेंट लाइन सेग्मेंट जीनों आपका रेखा खंड कहांगे रेखा खंड ए तो हडे कूल सिर्फ और सिर्फ एक सूचना हुन दिये तूडी मतलब two dimensional information तो हडे कोल एदेचर दो पसारी सूचना हुन दिये मतलब हडे कोल दो पसारी सूचना होएगी मतलब द घोल इनफरमेशन होण गिया जेकर मैं टूडी नूँ सौखे शब्दांच पुर्वाशित करना चाहां ता कह सकदा हां एक सर्फेस हुन्द है एक सर्फेस हुन्द है एक तल हुन्द है सर्फेस एक तल आतो आटे समने जो वाइट बोड है मिरकोल एक रिक्टैंगल शेप दे विच्छ है पर एक तल है ना एक सर्फेस है है ठीक है एक केड़ी केड़ी फॉर्म चो सकता है एक ट्रेंगल हो सकती है है ट्रेंगल मतलब त्रीपुझ हो सकती है एहे एक क्वाडी लेटरल हो सकता है क्वाडी लेटरल मतलब एहे एक चत्र बुझवी हो सकता है अच्छा भी तो अडेकुड तल है उसदी टेन साइड हो सकती है, तुरी पुझ हो गया, ति कौन, ट्रेंगल, कॉर्डी रिल्टर हो से चार साइड्स भी हो सकती है, पहली टाइप हैस दि, कहाँ इस दि दुज़ी है, दुज़ी टाइप क्यूर्डी रिक्टेमर्ल चार साइड्स कीनी कीनी हो सकती है और एक सकेर हो सकते भी मतलब एक वर्ग हो सकते है दूसरी चीज ओहों एक रिक्टैंगल भी हो सकती है रिक्टैंगल एक आइत हो सकती है आई ठीक है मैं इती नालनाल जूर तो अडे सामने एक फिगर बन उनदी कोशिश करता है आलो जी A B N C ठीक है स्केर बना दने आपी आलो भी A B C D आपकेसे भी A B S किसे नाल भी डेनोट करते है आई आलो जी आ तो अडे सामने आहीत आगे A B C D तो अडे सामने वो रॉंबस भी हो सकता है रॉंबस मीन्टू से सम चतरपुज सम चतरपुज जस्तिया चारो साइड सीकल होनगी है बट डाइगनल अलागलग होनगे कुछ S3 केनल तुसी है पतांग दी फॉर्म चे देख सकते हैं A B C D ओहो ट्रैपीजियम हो सकता है ट्रैपीजियम मतलग सम्बलम चतरपुज हो सकता है भी ठीक है सम्बलम चतरपुज जिसने कोई दो साइड्स पैरलल होनगी है मैं इत्थे SD फिकर इत्थे बना रहे है मैं तो अड़े सामणी आलो एक दो आ जड़ी A B C और D दता होया है एदे विच A B पैरल है C D दे ए तो अड़े सामणी ट्रैपीजियम आ गया एदे तो इलावा होर की हो सकता है ए तो अड़े कोड़ पैरलेलोग्राम हो सकता है मतलब समांतर चतर बुझ समांतर चतर बुझ समांतर चतर बुझ हो सकता है सब्सक्राइब करने हैं कि मैं हर एक पॉइंट में बड़ा सलीक की न लगए व्याक्षित करूंगा आप पहली फिकर ट्रेंगल हो सकती है दुझी कॉइटी लेटल हो सकती है आ सारी चीज़ां बारे पूरा डेटेल्ज आप पर डिसकेशन करनी है हले एस तो इलाबा सरकल भी हो सकता है येस एहे सरकल भी हो सकता है चक्कर भी हो सकता है आज एड़ा मेरे को वाइट बोड है इस सर्कुलर फॉर्म चीवे हो सकता सी है तक तली ना सरफेस है ना उमीद करना भी आभी समझा आ गया होगा 3D की हुझी है आप लीज उसी नोट कर लिया होना है अम 3D की हो सकता है जीवी कंटेनिंग कपैस्टी होवे कंटेनिंग कपैस्टी होवे कंटेनिंग कपैस्टी होवे मतलब तार्न करंदी समर्था होवे तार्न करंदी समर्था होवे ओसमोशी की कैदने आभी 3D शेप हुझी है जिमें एक क्यूब हो सकता है जिन्हों आपका कान क एक्जामपल ओपजल बॉक्स होंदा होगा हना पजल बॉक्स तु सी मेल लेत हारति उचीड़ा रंग मिला हो ना अक्सल अक्सल जड़ी उस ती रील बगएर भी बन दिये हैं हना ओश दी सब तो सोनी इक्जामपल है कि बॉयड कि बॉयड मतलब कडा आप आलो जी कडा भी हो हो सकत है करण एक बृक हो सकती है एक ये टच ये अधा यो सकत है आप सिलंडर हो सकते सिलंडर सिलंडर मतलब बेल बेलड बेलड आ द एक्जांपल खुद सिलंडर ही आ उस्तो Zhen कॉन हो सकते हैं जिन्हों इस दी छिनक हो सकते हैं टीक है इस लेग्जांपल बाल्टी हो सकते हैं आहरी कीदि करने करते हैं मैं सिर्फ और सिर्फ जमेंटरी तो इंट्रो करवा रहे हैं तो हड़ी ठीक है छेवा पॉइंट जीड़ा हो सकता है तो आड़ेस हमने स्फियर हो सकता है येस स्फियर जीनों अपना गोड़ा कहा दने आपी आज एड़ी बॉल हों दिये सब तो सोनी इग्जामपल हैस दी बॉल सेवन्थ हेमिस्फियर हेमिस्फियर मतलब अर्ध गोड़ा लाव जी अर्ध गोड़ा करे जड़ी अपनी बाटी बगरा हों दिये हाफ कोई भी बॉल हों आपा ब्राबर तो इससेंच कर दिये थ्रीडी शी अब एनुँ आपना जड़ा बड़ा वधिया तरिके नर्जिन्दा मैं वधिय कोशिश कर सकता हुणना हमा कीती है उमीद करता है कि तो आनुँ सारा समझ आ गया होगा हो सकता है एकस वई जड़ ठीके देन अपना देख देया मैं इथे दो चीजानों प्रिबाशित कर दी कुश्ची कर रहे है मैं इथे लाइन बड़ यूज किता है लाइन लाइन आ सारी चीजानों मैं व्यक्षित करूं आभी वनडी, टूडी, त्रीडी हाले उसी नोट कर लिया होना है ज़े नोट नहीं किता बैक जाओं वीडियो नूँ पॉज करो अराम नल नोट कर लो भी ठीके नेक्स्ट वनडी वनडी बारे होर पढ़ दें अपा वनडी च मैं एक लाइन यूज किता है लाइन रेखा ठीक है ज़े डेफिनेशन दी गल करां ता इधी डेफिनेशन है अलाइन इस ब्रेथलेस ब्रेथलेस लेंद वी पंजाब बीच नोट कर सक दे हो एक रेखा एक रेखा चड़ाई मुक्त चड़ाई मुक्त लंबाई है लंबाई है ठीक है एक रेखा चड़ाई मुक्त लंबाई हुंदी है ए देखो तुसी है इन्हों बनाआके भी देख सक दे हो भी आलो ए है आ भी है फिकर भी आगे हुण आपा इन्हों डिनोट के में कर सकते हैं ए भी दियो पर आपा इस तरीके नाट जड़ा है ला सकते हूँ जे मैं वैसे एक जनरली कुछन पुछा भी की इसदा स्टार्टिंग पॉइंट हुंद है स्टार्टिंग पॉइंट हुंद है ठीक है एर्दिंग पॉइंट भी नहीं है लाईन बारेत सोच सकते हूं पूइंड़ वी नहीं है अलाइन भी नहीं है यतिसन लाईन बारे एरीक जड़ियाहं और डेक्सnow ट्यार रखऍसके नहीं एनन्हों आपा बोथches बोथ side जेड़ा extend कर सक दियां मतलब वदा आ सक दियां यह नों तुसी acid भी वदा आ सक दियां acid भी वदा आ सक दियां एक जेड़ी चीज और समझे ना लिए है line दियां कुछ types ने अच्छा मैं अगे रे बारी भी discussion करूँगा मैं discussion करूँगा आगे line segment बरे भी और ते आनल सुनो अपा line बारे थोड़ी discussion कर ले लाइन किन्ने किन्ने तरह नी हुंदी है पहली line हो सक दिया intersecting lines intersecting lines intersecting lines पंजाबी ज़ कह सक दियां काटमिया रेखामा काटमिया रेखामा काटमिया रेखामा भी देशी तरी के रण समझो आ line है कि यह है आ line यहनों आपस्च काट गी बैस दो line जिनना देख संजा बिंदू होवे नूं काटमिया रेखामा कहदन दिया English चिलेख सक दियू two lines two lines having a common a common common point जिनना अधा एक संजा बिंदू होवे उननों आपका कह सक दिया दो line जित्तिया आपस्च कटन किया उननों point of intersection कह दिया की कह दिया जी point of intersection it means सम काटमा बिंदू पंजाब बीच भी note कर सक दियू काटमा काटमा बिंदू कह सक दियू ठीक है अग्गे move कर दिया दूसरा point है parallel line भी हो सक दिया yes parallel lines भी हो सक दिया parallel lines मतलब समानतर रिखामा समानतर रिखामा भी समानतर रिखामा की होणगी है समानतर रिखामा हो दिया a line ray l a line ray m दो lines आ गिया ठीक है a line भी l और m वैसे मैं दसना पोल लगे होंगे शायद जीडी लाइन होंदी है उन्हों किसी वेपास स्मॉल लेटर ना डिनोट कर सकते हैं एरे विच की है equal distance होंदा है भी सब तो वड़ी गल ही यह है कि दोना दिविचकार equal distance होगा मतलब ब्राबर अंतर चलोगा and never meets never meets एक कदे मिलन गिया भी नहीं जिमें एक railway पटड़ी होंदी है उस दिशब तो सोने एक्जम्पल है कि यह तीसरा point जिड़ा तुसी नोट कर सकते हो तीसरा है coincident line coincident lines Punjab बीच कह सकते हो संपाती रिखामा Punjab बीच कह सकते हो संपाती रिखामा संपाती रिखामा की हुँदी है A line है गिये भी मेरे कोड L एदे उपर ही किसे दूसरी line दा आ जाना एदे उपर ही किसे दूसरी line दा आ जाना उन्हों आपका कह सकते है coincident lines एस तो इलावा होर केड़ है चौथी line होर भी हो सकती है चौथी line मैं तो अनुशाय दे तो cutting ओनी शुरू हो जी कि ता करके मैं चौथी line एथी लिख दना चौथी line की होएगी चौथी line हो सकती है concurrent lines concurrent lines पंजाब बीच कह सकती हूँ समवर्ती समवर्ती रिखामा ठीक है समवर्ती रिखामा मैं definition दास दना तो आनू एल एम और एन तेन लाइन आ गिया definition की है त्री और मोर्देन त्री तेन जा तेन तो जादा रिखामा जिरना दा एक ही संजाब बिंदू होवे उननों आपा कह दने या concurrent line समझ पा रहे हो ठीक है एक उंदी है ट्रांसवर्सल लाइन त्यान रख्यों जी एक उंदी है ट्रांसवर्सल लाइन आभी चौथा पॉइंट आ गया मैं इथे पज़वा पॉइंट हो लिख देना थाड़े सामनी फिफ्थ पॉइंट फिर लिखूँगा मैं एक उंदी है ट्रांसवर्सल लाइन जिसनु आपा कह देने आ च्छेदक रेखा जिसनु आपा च्छेदक रेखा बोल देने आ ट्रांसवर्सल लाइन केडी होंगी भी ट्रांसवर्सल लाइन हों दिया दो जा दो तो वध Lines पहिया हों दिया आ लो भी A Line है L, A है M A दो Lines में L और M हो सकती है अग्गे जाके अपस्ट मिल जा नहीं है एना नो कोई लाइन अपने अलागलग बिंदुवां ते कटी देखो आ लाइन आगी एन यह अपने अलागलग पॉइंट्स ते कट रही है सुनू यह जड़ी एन है गी है यहे एक दो कि ik ट्रांसवर्सल लाइन ही खी है उमीद करदाा समझ गे हूंगे तुसीं भी इंटरसेक्टिंग लाइंस की हों द पैललल लाइनस की हों अपार रिपीड कर सकते हैं कॉंक्रेंट लाइन की हुं दिया भी जितों तेन तो वद लाइन से जड़ियां किसे एक पॉइंट ते कड़ दिया हूं ठीक है उन्हादा कोमन पॉइंट होवे उन्हों आपका कह सकते हैं अभी उमीद करना कि आज ड़ा तौन लाइन कंसेप्ट है उचंगे स्लिक के नड़ समझ आ गया हून है ठीक है लाइन दा स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट नहीं हुंदा ऐस तो इलावा होर की जान सकते हैं अपका अपका हून रे पर ही जान दे हैं रे लाइन पर ही जान लिया भी लाइन रेखा दुज्जा है रे इट म है बट एंडिंग पोइंट नहीं है A अर B डिनोट कर सकते हैं A बी दे उपर कुछ S तरीके रा रे बना के तुसी कह सकते हो स्टार्टिंग पोइंट स्टार्टिंग एस दा शुराप्ती बिंदू हुंदा है, तो येस हुंदा है, बट एंडिंग पॉइंट एंडिंग पॉइंट है जिड़ा, ओ नहीं हुंदा, एदी खास गल की होगी, only in one direction, only in one direction, सिर्फ और सिर्फ एक दिशाच येसनों extend कीता जा सकता है, extend कीता जा सकता है, बदा आया जा सकता है, समझे पारे हों काल, तीसरा आजांद है भी, line segment, line segment, line segment, line segment, मतलब रेखा खंड, रेखा खंड, रेखा खंड की है, आलो जी A, और B, A, B आगया जी, ओके, एनों आपका denote भी एदा ही करना होंद है, A, B, पर कुछ इस्तरा line लाँगे, इदा starting point भी है, ending point भी है, एक fixed length होंदी है, आपका कह सकते हैं, A, fixed length, एक निश्चित लंबाई होंदी है, तो एनों extend करना था, स्वाल ही पैदा नहीं होंदा, ए आया है जी, 1D shape बारे, दे देख देऊ, तुसी जरूर नोट किता होगा, कि उधे विच कुछ ऐसी हैं कलना आयांदिया है, जेडियां की correct और incorrect statement पुछी जा सकती है, जे तुसी एनना तो पलीपांती वाकिफ होंगे, तो आटे correct और incorrect statement है, जेडि कदे गलत नहीं होगी, उमीद करना कि 1D shape है, जेडि चंगे से लिके लाट समझागी होगी, हले मैं एनना दा होर भी यूज़ करना है, बस तुसी एनना थोड़ा या, ऐस तो आपा इंट्रो है गी है, पूरे डिटेल चे जाना दी कुशिश कर देया, चलो, next point, जेड़ा आपा मूग कर सकते हैं, 2D और 3D shape दा आपा comparison कर देया, 2D, एक आयदी है 3D, 3D, मैं तोनों हुनी दस कहते हैं, 2D एक surface होंदे, surface होंदे, इट मीन्स तल होंदे, यह दे तो आपा दो चिज़ा पता कर सकते हैं, पहला यहस दा perimeter भी पता हो सकते हैं, perimeter मतलब परिमाब, परिमाब पता कर सकते हैं भी, परिमाब हुन्दा की है, definition, sum of sides होगा, जिए मैं एक गल कर लेना, square दी, square दी, मैं वर्ग दी गल करूंगा भी, चार sides में, चारो equally एस करके आपा फौर यह लेख लेने हैं, फौर यह लेख लिया, आपा एदा formula, perimeter कर लिया, एस दा area भी हो सकते हैं, area हो सकते हैं, मतलब एदे आपा खेत्रफल दी गल करांगी, खेत्रफल हुन्दा की है, एक dimension नूँ, दूसरी dimension देना, multiply करके, आदेखो, तो हाड़े सामनी, एक का square हैगा, एदे आपा sides दा जोड कीता, A, B, C, D, होता तो आड़ेकोल आगया, perimeter, जोद आपा विजला खेत्र क साइटन, दूसरी साइटन, multiply करना हुन्दा है, ता अपना formula पढ़ जानदा है, S square, A square, जा A नाम देखता है, A, S square है, ता S, अपा नोट कर सकते हैं, 2D shape पतला गया, हाली होर भी study करांगे, अपा जानांगे, square, rectangle, हर एक figure नो आपा पूरे detail चा पढ़ने, 3D shape, containing capacity, containing capacity, करनदी समर्था हुन्दी है, तार्न करनदी समर्था हुन्दी है, उसनों अपा कह सकते हैं, 3D shape, एदे विच्छ दो चीज़ा हुन्दी हैं भी, क्योंकि अपा पहला एदा area भी कड सकते हैं, area मतलब खेत्रफल, खेत्रफल भी आके दो तरह होगा, पर मोटे तौरती गल्द दस देना डीवन इंटू डीटू कड की ही अपना कर दे हुने हैं एक डेमेंशन दूसरी डेमेंशन देना मुल्टीप्लाई करना हुन्द है जो फॉर एक्जांपल मेरेको डेसे में डस्ट्री है जे अपना इदा कवड सर्फीस ही रिया कड़ना है एक को दा पास्वी सता थे खेतरफल टॉप ते बॉट्टम नों एक्स्क्लूड किता जाएगा उपर ले तलनू ते हेट ले तलनू जेड़ा है एक्स्क्लूड किता जाओगा ओनली जेड़ा है आणा दोड़ा है उस दा एरिया पता किता जादा हुन्द है यह हो गया एरिया उस तो बाद है वॉल्य वॉल्यूम इड मीन्ज आइतन आइतन वॉल्यूम की होनदा है तेन डाइमेंशन आपस दे विच्छ मल्टीप्लाई होनदीगा है D1 इंटू D2 इंटू D3 तेन डाइमेंशन होनगे तिनों डाइमेंशन आपस दे विच्छे जडिया वो multiply होने गिया फिर अपने समझे volume होंदा है एवी तो हम पूरा detail चाहले आपका करना है देखो पहला तुसी इसनों पर note कर सकते हूं फिर आपका अग्गे move कर देया हाँ जी सो एसी अपने बनों geometry दे लिए एक छोटी जी कोशिश क्योंकि बहुत सारे students इसनों होगा समय देया है तो मैं नहीं चौंदा आपका होगा समझे अपका इनू वदिया तरीके नहीं समझ लेके ओनी है मैं जिननी कोशिश कर सकता उननी कोशिश करांगा जेकर लगदा है कि ये सेशन तोहाटे लिए helpful है तो वीडियो नू लाइक करना है अपने friends नहीं शेर करना है जेकर तोहाटी फस्ट विजिट है साटे channel दे उपर चैनल सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि ऐस तरह दा बहुत ही helpful content है तोहाटे लिए जड़ा है ओन वाल है ऐससे channel दे उपर paid course बहुत शक्रिया पानवाटे